Hello friends and welcome back to my channel जैसा कि आप लोग जानते हैं कि राखी बस आने ही वाली है कुछ ही दिनों में तो उसके लिए मैं आप लोगों के साथ एक ड्रेस का रिव्यू शेयर कर रही हूँ यह मैंने खुद के लिए मंगवाया था यह मुझे बहुत ही जादा पसंद आया है बहुत ही जादा डिफरेंट है यह तो इसलिए मैं आप लोगों के साथ इसका रिव्यू शेयर कर रही हूँ चलिए स्टार्ट करते हैं यह आप जैसा कि चेक कर सकते हो यह अनौक ब्रांड का है मैंने मिंत्रा से ही पर्चेजिंग की है और यह मैंने 70% आफ में पर्चेज किया था तो आप जैसा कि देख सकते हो यह मुझे कुड़ता एंड प्लाजो सेच मिला है जैसा कि आपने स्क्रीन पर देख लिया होगा थांब नेल में उसी तरीके का यह पैटर्न है एंड यह आप चेक कर सकते हो जैसा है बिल्कुल लेंगा चोली होती है उसी तरीके का चोली है यह अगर आपको स्लीव से लगवानी है तो अपने पसंद का कोई भी कपड़ा आप लेके लगवा सकते हो यह प्योर कॉटन मटेरियल है और बहुत ही ब्यूटिफुल सा यह लाइक कॉटन है आप कपड़ा देख सकते हो बहुत ही ज्यादा बेटर क्वालिटी का है यह जैसे स्क्रीन पे आपको दिख रहा होगा ना यह मिंतरा के साइट पे आपको लगेगा कि यह थोड़ा डार्क है या लाइट है लेकिन यह बहुत ही मीडियम ग्रीन अन मीडियम ब्लू है बहुत ही ज्यादा डार्क भी नहीं है बहुत ही ज्यादा लाइट भी नहीं है य मेरे अकॉर्डिंग इसलिए मैंने ग्रीन क्लर चूस किया है तो यह चेक कर सकते हैं आप इस तरीके का टैसल लगा हुआ है यहां पर है इस तरीके का एक वर्क है यह सिला हुआ है यहां पर स्लाइक की हुई है और बहुत ही ज्यादा अच्छा है कि कपड़ा भी आपको मैं अच्छा लगा इसे पहनने पर भी यहां कि जैसा मॉन्सून का महीना होता है बहुत ज़्यादा चिपचिपा टाइप का होता है तो उसमें इस तरीके का मटेरियल अगर आप पहनते हो तो बहुत ही ज्यादा अच्छा लगता है बहुत ही ज्यादा कॉमफोर्टीबल आप तो चलिए आपको सारी डिटेलिंग भी यहां पर मैं दिखा देती हूँ यह कितने किस प्राइस का है यह टोटल 4,099 रुपीज का है जैसा कि आप चेक कर सकते हो बट मुझे यह डिसकाउंट पे 1399 रुपीज के आजपस मुझे मिला है एप्रॉक्सिमेट 1400 रुपे में मु प्लाजो इसका बहुत ही जादा यूनीक डिजाइन का है तो चलिए स्टाट करती हूँ मैं यह दिखाना तो फ्रेंट्स यह देखिए यह है प्लाजो का कपड़ा और जैसा कि आपने चोली का कपड़ा देखा था बिल्कुल वैसा ही यह इसका प्लाजो का भी कपड़ा है बट इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि यह पीछे इस तरी से इलास्टिक लगा हुआ है और आगे से इस तरीके का यह नॉर्मल जो बेल्ट टाइप का बटन बोल रही हूँ मैं सौरी यह जो आगे होता है ना बेल्ट टाइप का उसी तरीके का कपड़ा से बनाया हुआ ह और पीछे इसका बेल्ट लगाया हुआ है यह देखिए यह लास्टिक दी हुई है पीछे और सबसे अच्छी जो बात है यह आप देखो साइट से यहां पर यह स्टिचिंग की हुई है डुपट्टा इसका और यह डुपट्टा बिल्कुल आपको इसके साथ फ्री आफ और यह डुपट्टा का जो स्टाइलिंग है यह देखिए यह इस तरीके से इसका डुपट्टा भी दिया हुई यह भी कॉटन मटेरियल का है एंड यह आपके जो आपको यह चोली मिलता है उसी पर आप इसे डरेकली इस तरीके से आप हैंग कर सकते हो तो यह लहंगा और नहीं पहनना चाहता है अगेन इसका जो फेबरिक है कॉटन है मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आ रहा है और इसका जो लुक है बहुत ही न्यू औ। रफ्रेश्चिंग है मुझे बहुत ही ज़्यादा पसंद आया I hope आप लोगों को भी यह अच्छा लगा होगा और वीडियो आप लोग के लिए useful रहा होगा तो friends, please मेरे वीडियो को like कर दीजेगा, comment करिएगा मेरे चैनल को subscribe कर लीजेगा तो मिलते हैं एक नई फ्रश वीडियो के साथ तब तक लिए बैबे, stay tuned